मतलब प्रकाश, दिवाली मतलब प्रकाश ही प्रकाश। दिवाली का पर्व शुरू हो चुका है। हम सब की तरफ से हमारे तमाम दर्शकों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक दीपक जो सारे तमस को हर लेता है, अंधियारों को दूर कर देता है, ऐसा पर्व है दीपावली। प्रतीक्षा पूरी हो चुकी है। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में खास कवियों का जमघट लग चुका है। शुरुआत करते हैं इस चर्चा की, इस जमघट की शुरुआत करते हैं। हमारे साथ हास्य कवि धर्मराज उपाध्याय मौजूद हैं। इस पैनल में शेखर त्रिपाठी जी मौजूद हैं, बहुत स्वागत है इस जमघट में।
नमस्कार।
ओम शर्मा ओम जी, सर शुरुआत करते हैं क्योंकि समय कम, बातें बहुत ज्यादा हैं।
बहुत नमस्कार।
इस दिवाली को कैसे आप देखते हैं, क्योंकि दीप जलते हैं हर तरफ, मन से अंधियारा मिटता है। संकल्प इस बार बहुत सारे लोगों ने बहुत तरह के लिए हैं, लेकिन सर यही बात है, सभी के दीप हैं सुंदर, सभी के हैं प्यारे, सभी संकल्प लें कि हमें तमस को दूर करना है। ओम शर्मा ओम जी,
आप सभी को सादर प्रणाम करता हूं। भारत समाचार के सभी दर्शकों को प्रणाम करता हूं। आज पूरा देश प्रकाश का पर्व दीपोत्सव मना रहा है। तब मैं चार पंक्तियां आपके बीच में रखना चाहता हूं। हमारी सरहदों पर तमाम सैनिक दीपक की भांति दिन रात जलते हैं, तब जाकर हम निश्चिंत होते हैं, तब जाकर हम अपने घरों में निश्चिंत होकर दीपक जला पाते हैं, दीपोत्सव का पर्व मना पाते हैं। तब चार पंक्तियों में आप सभी से एक निवेदन करता हूं कि हमारी ये दिवाली कब, कैसे और किस तरह पूर्ण होती है। तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं कि याद करके शहादत व कुर्बानियां, याद करके शहादत व कुर्बानियां, अश्क के बूंद आंखें संभाली नहीं, याद करके, याद करके शहादत व कुर्बानियां, अश्क के बूंद आंखें संभाली नहीं, और जब तलक, जब तलक एक दिया देश हित ना जले, जब तलक एक दिया देश हित ना जले, तब तलक ये दिवाली दिवाली नहीं, याद करके शहादत व कुर्बानियां। और दोस्तों, एक दीपक का क्या कर्तव्य होता है? दीपक दिन रात जलता है, तब जाकर हम लोगों को उजाला मिलता है। हम लोगों को भी दीपक से सीखना चाहिए। तब चार पंक्तियां इसी क्रम में और रखता हूं कि फर्ज सुनना है, धर्म सुनना है, फर्ज सुनना है, धर्म सुनना है, कौन किसका है कर्म सुनना है, तुमको गाथा दिए की सुननी है, तुमको गाथा दिए की सुननी है, हमको बाती का मर्म सुनना है, हमको बाती कमर। और दोस्तों, मैं सामाजिक मुद्दों पर मैं अक्सर मैं कदम कलम अपनी कलम चलाता हूं। मैंने तमाम समाज की विसंगतियों पर अपनी कलम चलाई, तब चार पंक्तियां इसी क्रम में प्रबुद्ध लोग बैठे हैं, तमाम श्रोता मुझे सुन रहे हैं, तब चार पंक्तियां और रखता हूं कि पांव की बेड़ियां बता देंगी, ये जीवन का सच रखता हूं कि पांव की बेड़ियां बता देंगी या चुभी रोड़ियां बता देंगी, कितनी मुश्किल है राह जीवन की, जीवन की, कितनी मुश्किल है राह जीवन की, आपकी एड़ियां बता देंगी, आपकी एड़ियां। और दोस्तों, एक कहावत है कि हम दुनिया से तो जीत लेते हैं पर हम अपनों से हार जाते हैं। तब चार पंक्तियां और आपके बीच रखता हूं कि सारे दरिया को पार जाएंगे, सारे दरिया को पार जाएंगे, डूबतों को उबार जाएंगे, सारी दुनिया से जीत लेंगे पर, सारी दुनिया से जीत लेंगे पर आप अपनों से हार जाएंगे। स्वाति जी, मैं मूलतः मैंने बेटियों की विसंगतियों पर लिखा, बेटियों के दर्द में मैंने पंक्तियां लिखी। आए दिन हम समाज में देखते हैं कि लोग बेटियां नहीं चाहते। ये मेरा सौभाग्य है कि आज आपकी उपस्थिति में हम लोग यहाँ पर बैठे हैं।
और देखिए, दिवाली में तो हम लोग लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, बेटियों को तो खास महत्व देना चाहिए। रोशनी ऐसी हो जो तमस को मिटा सके।
जी, लोग बेटियां नहीं चाहते हैं, बड़ा दुख होता है। पेशे से मैं चिकित्सक हूं, आए दिन मैं चीज देखता हूं कि लोग बेटियां जब होती हैं तो लोग किस तरह मातम में डूब जाते हैं।
लोग बेटियों को अभिशाप मानते हैं, लोग बेटियों को खर्च मानते हैं। हम हम देखते हैं कि हमारे पूरे विश्व में बेटियां आज शीर्ष स्थान पर बैठी हैं, वो चाहे किसी कोई सा भी क्षेत्र हो, बेटियां हर क्षेत्र में आगे हैं। तब भी दुख होता है जब न जाने कितने मेडल आज भी कोख में मार दिए जाते हैं, न जाने कितने मेडल आज भी रसोई घरों में कैद हैं। एक बेटी की क्या अभिलाषा है, एक बेटी अपने पिता से क्या मांगती है। बेटियां धन नहीं मांगती, बेटियां आपका मन मांगती हैं। तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं, बेटी की अभिलाषा आपके बीच रखता हूं कि तारना ना कभी मुझे पापा। एक बेटी की क्या अभिलाषा है कि तारना ना कभी मुझे पापा, सारना ना कभी मुझे पापा, मैं बिना ख्वाहिशों के जी लूंगी, मारना ना कभी मुझे पापा, मारना ना कभी। और दोस्तों, एक विडंबना, जब लोग बेटियां नहीं चाहते पर जब लोग बेटियां नहीं चाहते पर बहन चाहते हैं, जब लोग प्रेमिका नहीं चाहते, जब लोग बहन नहीं चाहते पर प्रेमिका चाहते हैं, लोग बेटियां नहीं चाहते पर पत्नी चाहते हैं, तब एक विडंबना की पंक्ति आपके बीच रखता हूं कि जीत की राह हारने वाला, जीत की राह हारने वाला, लोभ में जान वारने वाला, आज लड़की तलाशने निकला, आज लड़की तलाशने निकला, एक लड़की को मारने वाला, एक लड़की को मारने वाला। बहुत आभार, पुनः आप सभी को प्रणाम करता हूं।
जी, आपने तो पूरे समय को बांध दिया और थोड़ा इमोशनल भी कर दिया। एक मैसेज देने की कोशिश देखिए आपने की। और चलिए, दिवाली का पर्व है तो थोड़ी ठहाकों वाली दिवाली भी हो जाए। शुरुआत धर्मराज उपाध्याय आपकी कुछ पंक्तियों के साथ।
बहुत बहुत धन्यवाद। भारत समाचार के सभी दर्शकों को नमस्कार कहता हूं और उनके लिए कहना चाहता हूं जो कि झोली है गम से खाली ये खाली रहे, नूर बरसे सदा तेज लाली रहे, और दिन दशहरा सदा ही रहे आपका, रात रोशन हो जैसे दिवाली रहे।
और मैं अपना परिचय देता हूं कि मैं कौन हूं, कि नाम धर्मराज मेरा, मस्ती में रहता हूं, सिर पे नहीं अपने ज्यादा भार लिया करता हूं। यार दोस्त मेरे हैं जो वक्त पे हैं काम आते, वक्त पड़े उनको पुकार लिया करता हूं। रुपए पैसे की कभी चिंता न कोई करूं, दोस्तों से अपने उधार लिया करता हूं। और आला बाला उनको पढ़ाता रहता, बाद में दोस्तों में पैसे उनके मार लिया करता हूं।
ये तो जीवन की सच्चाई है।
चलिए, कि दसवीं में दसवीं बार फेल होने पर, दसवीं में दसवीं बार फेल होने पर मेरे पिताजी ने कहा, नालायक तुझे शर्म नहीं आई है, पड़ोस के शर्मा जी की लड़की को देख, पूरे शहर में फर्स्ट आई है।
जी,
मैंने कहा बापू, मैंने कहा बापू तुम्हारी बात मान मान के ही ये तो सारे खेल हुए हैं। शर्मा जी की लड़की को क्या देखूं, अरे उसी लड़की को देख देख के तो हम दस साल से फेल हुए हैं। सो रहे थे क्लास में, टीचर ने जगाया, क्यों आते हो स्कूल? उन्होंने पूछा तो मैंने बताया कि आप तो गुरुजी खाली खुरपेच के लिए जाने जाते हैं और हम तो स्कूल केवल विद्या के लिए आते हैं। उन्होंने कहा एग्जाम के बाद रिजल्ट पे रोते हो, विद्या चाहिए, क्लास में सोते हो। मैंने कहा गुरुजी, मैंने कहा गुरुजी तुम्हारी बुद्धि सठियाई है और ठीक से देखो आज विद्या स्कूल नहीं आई है, आज विद्या स्कूल नहीं आई है। और पुलिस विभाग में लड़के पूछते रहते हैं मुझसे कि जो है सिपाही बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, दरोगा बनने के लिए क्या योग्यता। तो मैंने जो बात उनको बताई, आपको भी अच्छा लगे तो जरूर समर्थन करिएगा। मैंने कहा कि पांच फीट सात इंच ऊंचाई हो आपकी और पांच सेमी सीने को फुलाना आना चाहिए। भेद बदमाश का जो लेने जाओ ऐसे लो कि आंख से भी काजल चुराना आना चाहिए। और फायर बदमाश जो तुम पर करे तो बेटा तुमको भी गोलियां चलाना आना चाहिए। और दूर और दूर देश जाके बदमाश जो सरेंडर करे तो तुमको भी कार पलटाना आना चाहिए। श्री कृष्ण जी मिल गए, उन्होंने कहा कि सपने में आए, उन्होंने कहा कि मैं अवतार लेना चाहता हूं। मैंने कहा दिक्कत हो जाएगी, अब वो समय पहले वाला नहीं। मैंने जो दिक्कत बताई आपको भी लगेगा कि वास्तविक दिक्कत मैंने उन्हें बताई। मैंने कहा आओगे कन्हैया दोबारा इस देश में तो तुमको तुम्हारा ही जुनून मार डालेगा। कदम की ठंडी छांव भूल जाओगे कान्हा, गर्मी से तुम्हें मई जून मार डालेगा। और चाकू सा रखाए यहाँ घूमती हैं गोपियां, तुमको तो इनका नाखून मार डालेगा। और गली गली मुरली बजाना न कान्हा अब एंटी रोमियो वाला कानून मार डालेगा।
ये बहुत शानदार है।
अच्छा शानदार है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सुबह सुबह एक जेन्युइन बात आपको बताता हूँ। सुबह सुबह वो कहीं जा रही थी। कौन जा रही थी ओम शर्मा बखूबी समझते हैं। सुबह सुबह वो कहीं जा रही थी, हाथ में जंजीर थी, कुत्ते को घुमा रही थी। रंग रूप ऐसा कि देखते ही मुझे भाग गई। सच कहता हूं दोस्तों, उससे मोहब्बत आ गई। मैंने कहा मैडम वैसे तो मैं इस काम के लिए बहुत बार पिटा हूं, लेकिन फिर भी मैं आप पर मर मिटा हूं। बोलो क्या मेरी मोहब्बत को कबूल करोगी, मेरे साथ कहीं घूमने चलोगी? वो बोली मोहब्बत कबूल करना क्या अभी मेरे हाथ में है? और देख नहीं रहे हो अभी ये वाला कुत्ता साथ में है। अब तुमने कहा है तो कबूल करूंगी, कहां जाऊंगी? अब तुमने कहा है तो कबूल करूंगी, कहां जाऊंगी? अभी इस कुत्ते को घुमा लूं, शाम को तुमको घुमाऊंगी। तुम दोनों से एक जैसा ही प्यार रहेगा, तुम चले जाओगे मगर इससे बरकरार रहेगा। इस तरह प्यार में कोई बाधा नहीं होगी। मैं समझ गया इसकी नजर में मेरी कीमत कुत्ते से ज्यादा नहीं होगी। मैंने कहा मैडम क्या मैं इतना भीख हूं? मैंने कहा मैडम क्या मैं इतना भीख हूं? अरे जब कुत्ता ही बनना है तो घरवाली के साथ ही ठीक हूं। इस बार कवि सम्मेलन में मेरे तेवर कुछ नए थे, क्योंकि कविता पढ़ने हम अपनी असली पत्नी के साथ गए थे। हाँ, असली पत्नी के साथ गए थे। एक कवि जी ने कहा आप यहाँ अपनी पत्नी के साथ क्यों आए हैं, बताएंगे? हमने कहा हमारी पत्नी है, अपनी पत्नी के साथ नहीं तो क्या तुम्हारी पत्नी के साथ आएंगे? फिर मैंने पत्नी को साथ लाने की असली वजह बताई, सुन करके सबकी बुद्धि चकराई। मैंने कहा पिछली बार यहाँ कवि सम्मेलन में मेरे जूते खो गए थे तो मेरे नयन भराए थे, तब संयोजक जी ने मेरे लिए नए जूते मंगाए थे, क्या पता उसी तरह का चमत्कार इस बार भी हो जाए। और पिछली बार जूते खोए थे, इस बार पत्नी खो जाए। ऐसा हो जाए तो मेरी किस्मत ही न खिल जाए, ऐसा हो जाए तो मेरी किस्मत ही न खिल जाए, नए जूतों की तरह नई पत्नी न मिल जाए। सुन करके मेरी पत्नी चिल्लाई कि ये आप जूता खोने का राग कब तक गाएंगे, ये आप जूता खोने का राग कब तक गाएंगे? और पिछली बार जूते पाए थे ना, इस बार भी जूते ही पाएंगे। और कहना है कि लौंडे जाने क्या क्या लीला करते हैं, लौंडे जाने क्या क्या लीला करते हैं, हरदम ये माहौल नशीला करते हैं। और रात रात भर चैटिंग करते लैला को, रात रात भर चैटिंग करते लैला से, चूम चूम मोबाइल गीला करते हैं। एक मेरा मुक्तक जो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ, अंतिम मुक्तक के रूप में उसको पढ़ता हूं मैं, जो बहुत वायरल हुआ कि हमने कहा कि आ, लोगों ने कहा कि पुलिस की नौकरी में दरोगा क्यों बन गए, दरोगा क्यों बन गए। आ, पुलिस विभाग में अभी तो इंस्पेक्टर हूं मैं, भर्ती दरोगा से हुआ। तो लोगों ने कहा दरोगा क्यों बने, तो मैंने कहा कि आ, जो है नवंबर जस मजा जनवरी में न पई हो, अवधि मुक्तक है, अवध क्षेत्र के आप लोग भी हैं, सारे लोग हैं, समझते होंगे कि नवंबर जस मजा जनवरी माँ न पई हो, गद्दा जस मजा दरी माँ न पई हो, और ठास के पिस्टल बुलेट से चली हो, दरोगा जस मजा मास्टरी माँ न पई हो। बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल शेखर जी, चलिए शुरुआत करते हैं आपसे, आप भी कुछ ठहाकों के साथ शुरुआत कर दीजिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद स्वाति जी और भारत समाचार के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। दीपावली की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। अभी भैया पत्नी की बात कर रहे थे, मैंने एक बात अभी मैं आप सबसे शेयर करना चाहता हूँ, अपने सभी दर्शकों से शेयर करना चाहता हूँ कि थोड़ी देर पहले जब धर्मराज भैया बाहर खड़े थे तो इन्होंने कहा कि शेखर भाई आज आप जो भी काव्य पाठ करना वो काव्य पाठ आप कुछ मेरे लिए कर देना। तो मैंने कहा ठीक है, मैं शुरुआत आपसे कर दूंगा, बाकी जो मेरा काव्य पाठ है वो जैसे बहेगा वो बहता रहेगा।
अच्छा, बहुत बढ़िया।
मैं शुरुआत करता हूँ। ये शब्द हमारे हैं, भाव इनके हैं।
ना ना सही है, सही है।
कोई लपेट ना सके इतना न फेंकिए, कोई लपेट ना सके इतना न फेंकिए, कदमों में लेट जाइए घुटने न टेकिए, बदनामियां और बीवियां जब दूसरे की हो, बदनामियां और बीवियां जब दूसरे की हो, दोनों को जब भी देखिए जी भर के देखिए, दोनों को जब भी देखिए जी भर के देखिए।
क्या बात है, क्या बात है, ओहो, हाँ क्या बात है, अरे बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
आपने कहा कि पत्नी के विषय में कि आप कवि सम्मेलन में लेके गए। मैं एक विडंबना बताता हूँ। एक रात को मैं सो रहा था, परिवार के साथ था, अचानक से मेरी आंख खुली, मैं बहुत डरा हुआ था कि ना जाने कैसी कल्पनाएं कर रहा था मैं, सांसें उखड़ती जा रही थी मर रहा था मैं, ना जाने कैसी कल्पनाएं कर रहा था मैं, सांसें उखड़ती जा रही थी मर रहा था मैं, तत्काल जगा कर उसे मेकअप करा दिया, तत्काल जगा कर उसे मेकअप करा दिया, बीवी का फेस देख देख डर रहा था मैं, बीवी का फेस देख देख।
हम्म, हाँ हाँ, ओहो,
हालांकि मेकअप तो हम लोगों को भी आज किया गया है।
हाँ नहीं नहीं किया गया, किया गया।
जब हमारी शादी हुई तो स्वाति जी सुनिए कि जब शादी हुई तो उसके एक साल के बाद मेरी माँ जी ने कहा कि बेटा परिवार बढ़ाने की सोचो।
अच्छा अच्छा,
तो मैंने कहा ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ। कि शादी किया है तब से हम मशीन हो गए, मोटे थे बहुत किंतु अब महीन हो गए।
ओहो, हाँ हाँ
पहले हम भी डॉक्टर ओम शर्मा ओम जी की तरह हुआ करते थे कि शादी किया है तब से हम मशीन हो गए, मोटे थे बहुत किंतु अब महीन हो गए, परिवार बढ़ाने की बात माने जब कही, परिवार बढ़ाने की बात माने जब कही, एक ब्याह और करके दो से तीन हो गए, एक ब्याह और करके दो से तीन हो गए।
हाँ, नहीं नहीं जैसे बिल्कुल अरे
आप लोगों को एक बात और बताऊं, जब मेरी शादी हुई, बहुत पहले हुई थी, तो मेरी जुबान वहां भी फिसल गई।
अच्छा अच्छा।
जब मैं मंडप में बैठा हुआ था, मेरी पत्नी को पंडित ने मेरे बगल में बिठाने के लिए बुलाया कि गलती से ग्रहण लग गया हर्षो उल्लास में, मेरी खटास गिर गई सबकी मिठास में, पत्नी से कह दिया करीब होके बैठ जा, पत्नी से कह दिया करीब होके बैठ जा, एक और बैठ जाएगी तुम्हारे पास में, एक और बैठ जाएगी तुम्हारे पास में।
आहा। ओहो, क्या बात है। बहुत बढ़िया।
आपने बताया कि रात को लड़के चैटिंग किया करते हैं।
ना ना समझ गया आपका चाल चलन।
हाँ, मेरे चाल चाल चलन पे तो खैर <laughs> आपने चैटिंग की बात की, वहीं से एक और मुक्तक रखता हूं कि चैटिंग में एक सुंदरी पे दिल फिसल गया, मेरा ही दांव पेच था मुझको ही खल गया, कलयुग में अब किसी पे भी होगा नहीं यकीन, कलयुग में अब किसी पे भी होगा नहीं यकीन, सोनी समझ के चैट की सोनू निकल गया, सोनी समझ के चैट की सोनू निकल गया।
वाह, क्या बात है। हम्म हम्म। अरे ले यार, क्या बात है। ओहो।
हमारे UTTAR PRADEsh के लड़कों का एक दर्द होता है, हम लोगों ने देखा कि तमाम चुटकुले होते, लोग कहते हैं UTTAR PRADEsh के जो लड़के होते हैं वो राजनीति में ज़्यादा जाना चाहते हैं।
हाँ।
कि एक लड़के से पूछा गया बेटा बड़े होके क्या बनना चाहते हो, तो उसका जो जवाब है आप सुनिए कि लाखों युवा दिलों का चहेता बनूंगा मैं, जो है हताश उनका प्रणेता बनूंगा मैं, कथनी में और करनी में मेरी है बड़ा अंतर, कथनी में और करनी में मेरी है बड़ा अंतर, जब कुछ न बन सकूंगा तो नेता बनूंगा मैं, जब कुछ न बन सकूंगा तो नेता बनूंगा मैं।
हाँ। हाँ। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
एक अंतिम मुक्तक आप लोगों के बीच पढ़ना चाहता हूँ। जब हमने देखा कि होता क्या है कि जब रात को कोई वारदात हो जाए,
शेखर भाई जिंदाबाद।
हाँ हाँ।
चोरी हो जाए, डकैती हो जाए, यहाँ तक कि अगर रात को बिजली ना आए तो लोग कहते हैं कि इसमें फला पार्टी का दोष है, फला सरकार का दोष है। मैं आज आपको एक बात बताना चाह रहा हूँ, आप लोग सुनिए कि आखिर हमारी जो सरकारें हैं वो रात की सुविधाओं पे इतना फोकस क्यों नहीं करती। कि बरसात की हो चाह तो बौछार क्या करे, बरसात की हो चाह तो बौछार क्या करे, फूटी हुई हो नाव तो पतवार क्या
हाँ सही बात,
आहो।
करे, अच्छे दिनों की बात हुई थी चुनाव में,
सही बात।
आह।
दिनों की
अच्छे दिनों की बात हुई थी चुनाव में, अच्छी न हुई रात तो सरकार क्या करे, अच्छी न हुई रात तो सरकार क्या करे।
बहुत बढ़िया, सही बात।
बस चार पंक्तियों के बाद में हम देख रहे हैं कि हमारे पीछे जो तस्वीर जो दिखाई दे रही है, उस तस्वीर को देख के मुझे अपनी चार पंक्तियां ख्याल आती हैं कि है अवध कांत में राम आने को हैं, है अवध कांत में राम आने को हैं, मिट गया मन का भय राम आने को हैं, युग युगों का ये वनवास पूरा हुआ, युग युगों का ये वनवास पूरा हुआ, आ गया शुभ समय राम आने को है, आ गया शुभ समय राम आने को है।
हाँ, क्या बात है, वाह वाह
बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल। और हमारे साथ देखिए ओम शर्मा ओम जी भी जुड़े हुए हैं। जरा इंटरनेट वाली दिवाली पर भी प्रकाश डालिए, अपनी कुछ कविताओं के माध्यम से सफाई पर भी प्रकाश डालिए। ओम प्रकाश जी।
अभी शेखर भाई ने प्रभु श्री राम जी की बात की। प्रभु श्री राम जी का आना होता है अयोध्या में, तब प्रकाश का पर्व मनाया जाता है। मैं चार पंक्तियां माँ जानकी और प्रभु श्री राम जी के ऊपर पढ़ना चाहता हूं।
आहा, क्या बात है,
मेरा मन हो रहा है कि उनका कितना त्याग था। प्रभु श्री राम जी ऐसे तो राम नहीं बने होंगे।
नहीं नहीं,
तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं कि राज तजे सुख काज तजे,
आहा,
सरताज तजे तब धाम कहाए।
ओ क्या बात है,
राज तजे सरताज तजे, राज तजे सुख काज तजे, सरताज तजे तब धाम कहाए। और काम पे काम तमाम किए, तब जाकर लाम ललाम कहाए। काम पे काम तमाम किए, तब जाकर लाम ललाम कहाए। नाम किए इतना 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 कि सुनो दश नाम कहाए। ओ प्रीत पुनीत कहाई सिया, प्रीत पुनीत कहाई सिया, प्रभु राम सियावर राम कहाए।
वाह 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 वाह,
प्रीत पुनीत। और दोस्तों, प्रभु श्री राम जी कण कण में हैं, प्रभु श्री राम जी क्षण क्षण में हैं, हर जगह पे प्रभु श्री राम जी व्याप्त हैं। पर माँ जानकी कहाँ हैं? तब चार पंक्तियां माँ जानकी के ऊपर पढ़ना चाहता हूं कि माँ जानकी कहाँ है। प्रभु श्री राम जी तो हर जगह हैं, माँ जानकी का स्थान कहाँ है? कि राम प्रभु पुरुषोत्तम थे, प्रभुता में महान थी जानकी माई।
आहा, क्या बात है,
राम प्रभु पुरुषोत्तम थे, प्रभुता में महान थी जानकी माई। और राम धनु धर धानक थे, पर तीर कमान थी जानकी माई। राम धनु धर धानक थे, पर तीर कमान थी जानकी माई। शान थी आन थी पावन थी, सम्मान थी मान थी जानकी माई। और राम थे जा जनमानस की, राम थे जा जनमानस की, पर राम की जान थी जान की माई। राम थे जान जनमानस की, पर राम की जान थी जान की माई।
इसीलिए तो कहते हैं कि मानव होना काव्य है और कवि होना सौभाग्य है।
बहुत आभार, बहुत।
सेलिब्रेट कीजिए, अच्छे से मनाइए दिवाली, लेकिन मन के अंधियारे को मिटाना भी बहुत ज़रूरी है। आप सभी को दिवाली पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस पैनल में मौजूद रहने के लिए, हमारे दर्शकों का इतना मनोरंजन करने के लिए। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए, लेकिन देखते रहिए भारत समाचार।